नमस्कार व्यूअर्स, mann sundar शो में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न से, जहां पर देखने को मिला कि अब रुही जैसे ही अग्नि के पास जाती है तो वो बहुत ज़्यादा घबरा जाती है, फिर उसे समझाने की कोशिश करती है, बोल देती है कि मैं तुम्हारी दुश्मन नहीं बल्कि तुम्हारी दोस्त बनना चाहती हूँ। लेकिन अग्नि जो है वो सिर्फ नहार को देखना पसंद करती है, बाकी किसी की तरफ नहीं देखती है, किसी और को देखकर घबरा जाती है और उसके ऊपर जानलेवा वार भी कर देती है। तो यहाँ पर अब रुही को भी चोट लग जाती है, नहार को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता अग्नि पर, और जैसे ही अग्नि देखती है कि नहार रुही के काफ़ी ज़्यादा करीब गया तो वो और भी ज़्यादा गुस्से में हो जाती है। तो अब देखने को मिलने वाला सबसे बड़ा ट्विस्ट है, क्योंकि अब यहाँ पर अग्नि बनने वाली है रुही की सबसे बड़ी दुश्मन। फिलहाल के लिए यहाँ पर रुही ठान चुकी है कि वो अग्नि को ठीक करेगी और उसे धीरे धीरे जल्द ही ठीक करते हुए भी नजर आएगी। लेकिन फिलहाल के लिए यहाँ पर अब घर से बाहर लेकर जाती है रुही अग्नि को और वो वहाँ से भाग जाती है। अब वो सच में भाग गई है या फिर ये दादी जी की कोई साजिश है? क्या दादी जी ने ही उसे किडनैप करवाया है? क्या हुआ है अग्नि के साथ? ये तो आने वाले एपिसोड से पता चलेगा। अब कैसे ढूंढेगी रुही? क्या अपने सर पर लगे इल्जाम को हटा पाएगी?